हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। न्यू वीडियो के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। मैं उस्मानी आप लोग को स्वागत करती हूँ अपने वीडियो में। तो आज जो इस वीडियो में है, थोड़ा सा मलाई से हम बहुत सारा मक्खन भी निकालेंगे और बहुत सारा घी भी बनेगा। तो फ्रेंड्स, बिना हाथ लगाए हुए और बिना मशीन का, बिना पानी डाले हुए किस तरीके से बनाएंगे, तो चलिए फ्रेंड्स आप लोग वीडियो में बने रहिए एक कुकर की मदद से। फ्रेंड्स यहाँ पे मलाई है, एक हफ्ता की मलाई है ये, ठीक है। और हम फ्रिज से निकाल कर इसे आधा घंटा पहले रख दिए हैं। आप तुरंत फ्रिज से निकाल कर बनाते हो तो थोड़ा सा दिक्कत होता है। आप इसे आधा घंटा, गर्मी और सर्दियों में थोड़ा सा अंतर हो जाता है मलाई से मक्खन निकालना। तो आज जो हम वीडियो लेकर आई हूँ बहुत ही आसान तरीका है, आप पाँच मिनट भी नहीं लगेगा और घी बनाकर तैयार कर लेंगे। गैस की भी बचत होगी और मेहनत भी बचेगा और समय का भी बचत होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम मलाई को ले लिए हैं और इसमें थोड़ा सा डालना है एक चम्मच चीनी। उसके बाद हम बड़े बर्तन ले लेंगे। आप बड़े बर्तन में ही इस तरीके से मलाई को फेंटना है। अब हम इसको गिलास की मदद से हम इस तरीके से फेंटेंगे तो ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा, दूध की तरह हो जाएगा। उसके बाद ये और भी मुझे फेंटना पड़ेगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा, जैसे कि अभी देख रहे हैं फ्रेंड्स। और देखिए इस तरीके से गाढ़ा हो गया है, थोड़ा सा और इसे हमें जल्दी जल्दी फेंटना है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स हम हाथ लगाते हैं तो ठंड में हाथ लगाना भी बहुत ही मुश्किल का काम है और घी भी सही से नहीं निकल पाता है क्योंकि हाथ ठंडा हो जाता है, फिर काम हाथ नहीं करता है। और सबके घर में मशीन तो होता नहीं है जो मशीन से निकालेगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इजी तरीका, आसान है मलाई से मक्खन निकालना। अब देखिए ये गाढ़ा से थोड़ा पतला हो रहा है, अब मतलब कि ये जो है दूध वो अलग हो जाएगा, जैसे इसको लस्सी कहते हैं या फिर मट्ठा कहते हैं, कितने लोग कहते हैं, वो अलग हो जाएगा और ये जो है मक्खन वो अलग हो गया है। अब ये देखिए फ्रेंड्स हम इस तरीके से निकाल लेंगे, हमें इसमें पानी थोड़ा सा भी नहीं डालना है। देखिए फ्रेंड्स अभी कितना आसानी से हमारा ये घी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पे सारे मक्खन को इस तरीके से हमें निकाल लेना है। और देखिए ये जो बचा, इससे आप मिठाई भी बना सकते हैं या फिर आप पूरी का आटा भी गूंद सकते हैं, तो जो मर्ज़ी है उसको आप यूज कर सकते हैं। तो इसका तो हम बनाने वाले हैं मिठाई। इसका मिठाई भी इतना अच्छा बनता है ना कि कोई समझ भी नहीं पाएगा कि घर में बना है। अगले वीडियो में लेकर आएंगे। तो देखिए इतना सारा मक्खन निकला है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मलाई नहीं था, ठीक है ना। इतना मलाई से हम इतना मक्खन निकाल लिए हैं, आप देखिए ही। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे ताज़ा पानी, ठंडा पानी नहीं लेना है क्योंकि अभी ठंडा पानी रखा हुआ जो होता है बहुत ही ठंडा होता है, तो हमें थोड़ा सा ताज़ा पानी लेना है और इस तरीके से मक्खन को डाल देना है पानी में।
इसमें जो भी थोड़ा सा इसमें होगा वो सारा निकल जाएगा। अब ये बच गया है सिर्फ मलाई, ठीक है। तो ये जो घी निकालेंगे इसमें बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लिए हैं कुकर का हेल्प। तो आप बताइएगा फ्रेंड्स कि इतना मक्खन में आप गैस पे चढ़ाते हैं घी बनाने के लिए तो कितना टाइम लगता है, और हम ये कुकर में बनाएंगे फ्रेंड्स, ये बहुत ही कमाल का kitchen tips है, ठीक है। तो इस तरीके से कुकर में हम डाल दिए हैं और इसका ढक्कन जो है उसे भी हम बंद कर देंगे। अब इसे घी को हम कढ़ाई में बनाते हैं तो खड़ा होकर हमें इसे चलाना पड़ता बार-बार, सारा काम छोड़कर। तो फ्रेंड्स हमारा समय भी लगा रहता और फिर हमारा गैस की भी खपत ज़्यादा होता। हम इस तरीके से कुकर में डाल दिए हैं, थोड़ा सा कम कर दिए हैं गैस का, ठीक है। ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, थोड़ा सा कम कर देना है, हल्का सा। और जब तक ये एक सीटी जैसे कि लग रहा है कि अब सीटी देने वाला है तो इसे हमें बंद कर देना है। उसके बाद हमें तुरंत नहीं खोलना है कुकर को, जब ये ठंडा हल्का हो जाए कुकर उसके बाद ही हमें खोलना है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना आसानी से हमारा घी बनकर तैयार हो गया है। दो मिनट भी नहीं लगा और घी बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए हमें मेहनत भी नहीं लगा, चलाना भी नहीं पड़ा और ये ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। और देखिए कितना सारा घी निकला है। तो फ्रेंड्स अब हम इसे निकाल कर आप लोग को दिखाती हूँ। तो इसी तरीके से घी बनाना चाहिए, ज़्यादा जलाना भी नहीं चाहिए। और देखिए कितने अच्छे से कलर भी आ गया है ना। तो अब इसे हमें एक बर्तन में निकाल लेते हैं। और देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर भी आया है। तो बाहर से तो घी लाकर हम लोग खाते ही हैं, बट घर का जो घी होता है ना एक अलग ही होता है और खुशी भी होता है कि हम घर पे घी बनाए हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हमें इसको छान लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे छान लिए हैं और ये अभी थोड़ा गर्म है तो इसमें थोड़ा सा घी अभी है ही। इसे हमें करना क्या है, थोड़ा सा ले लेना है, चम्मच लेना है और इसको कोई चीज़ से हमें इसको थोड़ा सा ऊपर से प्रेशर डालना है ताकि जो भी घी होगा वो सारा नीचे आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना आसानी से हमारा घी बनकर तैयार हो गया है। सच कहूँ हमें पाँच मिनट भी नहीं लगा ये घी बनाने में। आप जो देख रहे हैं ना, सिर्फ ये बहुत ही आसानी से बन गया है और देखिए कितना सारा घी भी निकला है। तो आप इस तरीके से घी निकाल सकते हैं घर पे बहुत ही आसान तरीका से। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा फ्रेंड्स, ये टिप्स कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और हमारे वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी बताइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा इसे जो भी घी था उसे हम निकाल लिए हैं। तो इसमें अब थोड़ा सा भी घी नहीं है, तो इसे गर्मा गर्म ही निकालना है, ठंडा होने पर घी नहीं निकल पाता है।